सल्मान फार्सी एक इस्लामिक इन्वर्मेंटल स्कूल है, जहां इल्म की रोश्णी है, साथ ही CVSC-based syllabus, well-equipped science and computer lab, all qualified teachers, separate girls and boys sections, ample of playground with natural environment or swimming pool for pre-school, spoken English, नमाज, Islamic syllabus from the beginning, अपने बच्चों को इस्लामिक महौल और आला तालीम दे, आज ही admission ले reasonable fees के साथ, सल्मान फार्सी स्कूल आपके बच्चों की मुस्तक्बिल की तामीर, मैं इस्लाम अधिन खान और आप देख रहे हैं प्रहागाई, मुम्रा के शादी महर गली के जोहरा अपार्टमेंट में रहने वाले इम्तियास खान ओंग 34 साल है, यह आटो रिक्सा ड्राइवर ने इनको जोरदार टक कर पीछे समा दीन, इसकी वज़े से इम्तियास के सर में काफी कंभीर चोट लगी है और जगें पर यह बेहोश हो गए, इन्हें प्राइम हॉस्पिटल के आईसीयो में जोह भरती कराये गया है जहां हालत इनकी नाजुक बनी हुई है, दरसल इम्तियास शादी शुदा है और इनकी दो बच्चे थी है, घटना 22 मई रात करीब 12 बचकर 50 लिनट पर शंकर मंदिर के नजदीक शमसात नगर के पास रोड़ पर हुआ है, जिसकी CCTV फुटेज भी सामने आई है जिसमें आप देख सकते हैं कि इन्तियास और उसका दोस्त इम्रान सेयद दोनु साथ में चल रहे हैं, तभी पीछे से रिक्षे वाले में टककर मारती और फरार हो गया, इन्तियास तो अभी भी कुछ भी बोलनी की स्थिती में नहीं है, मगर इम्रान ने बताया कि दोनों पैदल चल रहे थे, तो इसी रिक्षे वाले ने पहले इम्रान को टककर मारा, जिसके बाद इन लोगों में कहा सुनी हुई, किसी तरह से मामला शान्थ हुआ, इम्रान और इम्तियास ये दोनों आगे की तरफ पैदल चाने लगी, मगर तभी से तेज रफचार आया, ये रिक्षे वाले ने इम्तियास को पीछे से टककर मारा और फरार हो गया, जगा पर ही इम्तियास बेहोश हो गया, इम्तियास को प्राइम हॉस्पिटल में लाया गया, आईसी ओ में भरती है, सिर में काफी गंभीर चोट लगी है, अभ हलाकि ये रिक्षा ड्राइवर और उसमें सवार दो लोग कौन है, अभी तक ये पता नहीं चल सका है, हलाकि CCTV फुटेज भी सामने आ चुकी है, परिवार के लोग जैसे इन्तियास के पिता नईम खान और मा ने पुलिस में इसकी शिकायद भी की है, CCTV फुटेज भी परिव परिवार वालों ने पुलिस को दिया है, और परिवार वालों को कहना है कि उन्हें इंसाफ चाहिए, उनके बेटे का जिसने इस तरह से हाल किया है, उसको भी सजा मिल ली चाहिए, इम्तियास खान अस्पताल में भरती है, हालक कफी गंभीर बनी हुई है, इम्तियास खान क दोस्त जो वारदात के वक्त मौझूद थे इनका नाम इम्रान सेयद है उन्होंने और परिवार के लोगों ने इस पूरे मामले को लेकर क्या जानकारी दी है आपको सुनाते हैं आपका और जिनको रिक्षे से मार लेगी है उनका क्या नाम है और कभी घटना हूँ थे मेरा नाम है इम्रान सेयद है मैं मेरी खाला के दर आया था मेरा भाई आर रहता है कुंशा नगर में तो मैं तीन-चार दिन से उसी कहा रुका था आज हम दोनों मिलने वाले थे हम लोग बच्पन से बहुत जादा क्लोज है एक दूसरी दात में दोस्ति उसकी और मेरी बहुत जादा गहरी है हम लोग बाहर निकले घुमने के लिए पहले में मेरी खाला के घर पे आया यह मेरी खाला है और इनी का लड़का है इनी के लड़के के साथ में हाथसा हुआ है मेरी सगी खाला का लड़का है क्या नाम है उनका कि इंतियास खान है तो कहा आप लोग दो आने के टाइम पे चम्शाद नगर का अरिया आता है वहां से क्रॉस करने के बाद में. एक रिक्षावने मेरे साथ ने बत्तमीजि की है आप अच्छे से चला हो क्यू बत्तमीजिए क्यों बत्तमीजिए घुर मारा और मेरे रायट शैड का जो सोल्डर है घुरा हुआ है और वही शोल्डर पर उसने मुझे फटका मारा तो मैं इसको अच्छे से बोला मुला भाई जो रिक्षा जो है आप अच्छे से चलाओ क्यों ऐसा बत्तमीजी कर रहे हो मेरे हाथ पर आपका जो ठोकर है मेरे कंदे पर लगा तो बहार निकल के मेरे साथ में बत्तमीजी करने क्या कर लेगा तू हाठ होका मैंने क्या करेगा तू तो उस टाइम पर उसके साथ मेरी हतापाई होने लगी मतलब उसने मुझे धक्का मारा मैं उसको धक्का मारा तो वो टाइम पर बात बढ़ रही थी उसके साथ के जो लोग थे वो भी उसको छोड़ा रहे थे बोले बाइय मुझे आगी की तरफ लेके जा रहा था चलो भाइय चलो जाने तो अपने को जगडा नि करने का यही बात करते करते हम लोग थोड़ा आगी की तरफ गए और वही रिक्षा वाले ने मेरे भाइय को इतनी बेदर्दी से और इतनी तकलीफ के साथ ने मेरा भाई नीचे गिरा है, गिराने के बाद में उसको उड़ाने के बाद में उसके जो पär थे, उसके पैर के उपर से उड़ा के लेगी गया, मैं चाहता हूँ मेरे भाई को इनसाब मिलेuhan, तपूलने तक्कर मारा रिखे ऑ सबे रहा, मेरे भाई के कान के पड़दे फड़ गए मेरा भाई इस टेंप पे आइसियो में बहुत क्रिटिकल मामला है मैं चाहता हूं मेरे भाई को इंसाफ पिले डॉक्टर ने क्या बताया है अभी दवाई की जरूद नहीं है इस टेंप दूआ की जरूद है और यह वही लोग है जो मेरे साथ में हातबाई किये यह वही लोग इस पुलिस में यह घटना कभ उई थी बता जारा दो तरह तो यह तीन दिन पहले हुई है रिक्षागा तो मैं उसको बोला के तुने मेरे को धक्का मारा मेरे को इसको पुलिस का नंबर निकाल के फोन लगाने लगा तो उसके साथ वला बंदा बुला भाई किसी को फोन लगाने की जरूत नहीं है उस टाइम हो रहा था 12 बचके 51 मिनिट 12 52 हो रहा था उस टाइम पर आप CCTV फोटेज भी चेक कर सकते उस टाइम प सब्सक्तराइब कि पर ऊफिस उस्वाले को हमने ही केस वगएरा करा रहा है अपका को हम ने ही वे च आच्ना और पुलिस दो कि लिखाने के लिए तो हम लोग को बोल रा है कि आउटो का नंबर लाके दो, अब हमी CCTV के फुटेज निकाले और हमी नंबर ले, पुलिस क्या कर दिए इस हूँ, पुलिस बोल ले, आप लोग से, आप लोग ले, आप लोग ले, आप लोग नंबर ले, रात को मैं जब यह घटना होई, होने के बाद में, जब यहाँ पर हूँ, हूँ, इस हूँ, उसके बाद में, जब मैं मेरी खाला को घर चोड़ने घ़या, रात को, छोड़ने की बाद में, उससे पहले मेरी मेरी छोटी में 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 को, क्या बोली, भाई जो वाकिया, जहाँ पर हुआ हम वीडियो लेते खैंब लोग जाते वहाँ पर पीश बनाया, वीडियो बनाके मैं मेरी खाला को घर पे छोड़ा, फिर ओटो वाले ने मेरे को क्या बोला, जो रिक्षा वाले ने यहाँ पे केज दर्च किया था, वो पुलीस वाला यहाँ पे खड़ा, एमकी के पास, रोड पे, एक काम करते हैं, उसको भी जाके आप उने यह वी पास, चाहिए आपके में लेके पुलीस टेशन में, यह बताया थाएं प्टेशन में, नमबर ने मिल रहा है, आपका मैं पुलीस है तो ज़बान नहीं चला सकता, इसंए बनाषिज जाए नमबर कां से लाके दो मैं, तो थीक है बलकर भाहर निकल गया, और मैं यह चाहता हूं मेरे बच्चे के दो छोटे योटे बच्चे हैं उनको हग जाए और कारोबार नहीं है उसका परेशानी है उसका कोई हक मेलना चाहिए आज महुत जिंदगी से खेल रहा है बस अल्ला के अपर छोड़ दी हमें और इसके साथ जो आगे बढ़ाएगा मेरे बच्चे की मदद करेंगा वह अल्ला उपको इंसाब देगा और इंसाब को मैं उमीद रखता हूं अल्ला आगे जो करेगा वह अल्ला देखेगा मैं मैं एक चीज़ बोलना चाहता हूं इतना सब कुछ होने के बाहुजूर पुलीस क्या कर रही है अभी तक रिक्षे वाला पुलीस वालों मुझे कहता है कि आप घर जाओ हम एक्शन लेंगे आज का चाउटा या पाच्वा देने लेकिन अभी तलक पुलीस वालों ने कुछ नहीं किया है वो लोग मुझे लगता है हाथ प्यात डालके बैटे है और मेरा भाई बहुत सेरिया से मेरे भाई का कंडि जएने का जिक चलного जहीं यह एक छोटी से बहस होने से कोई इतना बेरहनी से कोई जानवर को महीं इशाने मारिगा और ऑ flow इंसान पैर पर से लेके चले गया अचाहा यह बहुत पैर लें और रोकां पक्र लीक की नहीं और इतना होनेग के पावित कोलीस भी को एक्षि नहे खुम्द रहा एक पकड़े जाना चाहिए एक आखिरी बात पबॉस्यक्ट ट्क तकर मारा इसमें कितने लोग थे जिसके साथ मेरी जो टकर मारा किसी तो मेरे साथ में जाधा उल्जा धका मुकी कितने लोग बैठे थो थे कम से तीनों जन्ने दो से तीन लोगों ने वाइट कलर का शट पेने तेरे कुछे बैटने वाले ने बोला जो तुम्हारे साथ में हाथ पे शोल्डर पे जो मारा ना तक्कर लगी ना उसकी दरब से हम लोग सौरी बोलते हैं आप पुलिस को फोल मत लगाओ वो टाइम जो हो रहा मतलब क्या होता है चुछ आगी जाने करने के बाद मैं यो उसकी ने मेरी का बैर को उड़ाया आ जिस रिकसे वाले से आप लोगों की वहissements की आप लोगों जानते पहचानते उसको या अंजान था अब लोग के जान पहचान करने पार जान पहचान करने के बाद में इतना हमारे साथ गलत होने बावजूदु कैसले मेरे भाइव के बोला चलो आप कंघ कर ले चला गया उसके बावजूद उसने मेरे भाई को इतनी बेहर्हैमी से उराके गया होने है लिए Σाप कोई हद मी इसकी अगर कोई और भी इंसान होता ना जगा पर कोई इंसान एकदम जिसका दिल फत्तर होता है वो भी ऐसी हरकत नहीं कर सकता तो जो हरकत उसने किया एकदम महा घटिया हरकत साथ अजियाओ